गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स कल हमने accounting treatment of revaluation of assets and liabilities किया था। आज हम करेंगे memorandum Revaluation Account. कल Revaluation Account के बारे में पढ़ा था कि Revaluation Account क्या होता है। आज हम करेंगे memorandum Revaluation Account. इसको बोलते हैं मेमोरेंडम पुनर्मूल्यांकन खाता। क्या होता है? नए साझेदार के प्रवेश पर कई बार सभी साझेदार इस बात पर सहमत हो जाते हैं कि संपत्तियों एवं दायित्वों को नए बैलेंस शीट में परिवर्तित मूल्यों पर ना दिखाकर इनके पुराने मूल्यों पर ही दिखाया जाए। ऐसी दशा में रिवैल्यूएशन के स्थान पर memorandum Revaluation Account बनाया जाता है। तो क्या कहा जैसे कि मैंने कि जब कोई नया साझेदार फर्म में आता है तो सारे पार्टनर अगर एग्री हो जाते हैं कि जो भी एसेट्स और लाइबिलिटीज़ होती हैं उनको बैलेंस शीट में उनकी न्यू वैल्यू पर ना दिखाकर उनके ओल्ड वैल्यू पर ही दिखाया जाए, तो ऐसी दशा में जो Revaluation Account जो है वो कौन सा बनता है? Memorandum Revaluation Account बनाया जाता है। ये खाता दो भागों में बटा होता है। अब memorandum Revaluation Account के दो पार्ट होते हैं। इसके पहले भाग में संपत्तियों एवं दायित्वों के मूल्य में वृद्धि अथवा कमी का लेखा किया जाता है। पहले भाग के लाभ हानि को पुराने साझेदारों में उनके पुराने अनुपात में ही बांटा जाता है। यानी कि दो भाग हुए जब इसके memorandum Revaluation Account के, तो एक भाग जो पहला भाग होगा उसको Revaluation Account की तरह बनाया जाएगा। Revaluation Account में क्या होता है? एसेट्स और लाइबिलिटीज़ के मूल्यों में वृद्धि या कमी को दिखाया जाता है और फिर जो प्रॉफिट और लॉस आता है वो ओल्ड पार्टनर्स को ओल्ड रेशो में ही बांट दिया जाता है। तो पहले भाग में तो ये सब आएगा और दूसरे भाग में के लाभ दूसरे भाग के लाभ हानि को सभी साझेदारों में उनके न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांटा जाता है। जो सेकंड पार्ट होगा उसका, उसमें जो भी लाभ हानि आएगा उसको सभी साझेदारों में, सिर्फ पुराने ही नहीं, सभी जिसमें नए को भी डाला जाएगा, सभी साझेदारों में उनकी न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांटा जाता है। अतः यदि इस खाते के पहले भाग में प्रॉफिट आता है तो इसके दूसरे भाग में उतनी ही राशि की क्या आती है, हानि आएगी। अगर पहले पार्ट में प्रॉफिट आएगा तो दूसरे पार्ट में उतनी ही, उतना ही अमाउंट लॉस का भी आएगा। अब हम डिफरेंस कर लेते हैं between revaluation account and memorandum revaluation account. क्या होता है इसमें आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा दोनों में डिफरेंस। पहला पार्ट्स, भाग, तो Revaluation Account का तो एक ही भाग होता है और इसके जैसा कि अभी आपको बताया दो भाग होते हैं। ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉफिट और लॉस, लाभ हानि का हस्तांतरण। तो इस खाते द्वारा प्रदर्शित जो भी लाभ और हानि आता है उसे ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में ही बांटा जाता है और इसमें इस खाते के पहले भाग के प्रॉफिट और लॉस को ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशो में बांटा जाएगा तथा दूसरे भाग के प्रॉफिट और लॉस को सभी साझेदारों में उनकी न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांटा जाएगा। Third, effect on balance sheet. Balance sheet पर प्रभाव। ये खाता बनाने पर बैलेंस शीट में एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को परिवर्तित मूल्य पर दिखाया जाता है। जब ये खाता बनाया जाता है तो एसेट्स और लाइबिलिटी को उनके पुराने मूल्यों पर ही दिखाया जाता है। इसमें जो डिक्रीज और इंक्रीज आती है एसेट और लाइबिलिटीज़ को बैलेंस शीट में वो मूल्य दिखाए जाते हैं। और इसमें जब ये खाता बनाया जाएगा मेमोरेंडम Revaluation Account, तब उनकी ओल्ड वैल्यू ही एसेट और लाइबिलिटीज़ की दिखाई जाएगी। और लास्ट, यूज़, प्रयोग। आमतौर पर या सामान्यतः इसी विधि को अपनाया जाता है। कौन सी विधि को? Revaluation Account को। और इसमें ये खाता तभी बनाया जाएगा यदि सभी साझेदार संपत्तियों तथा दायित्वों को उनके पुराने मूल्य पर दिखाने का निर्णय लेते हैं। अगर सभी साझेदार एग्री हो जाते हैं कि एसेट्स और लाइबिलिटी को उनकी ओल्ड वैल्यू पर ही दिखाना है, तब ये मेमोरेंडम Revaluation Account बनाया जाएगा। तो ये था बेटा आपका कि मेमोरेंडम Revaluation Account क्या होता है और Revaluation Account और मेमोरेंडम Revaluation Account में क्या डिफरेंस है। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार जो है वो एनुअल एग्जाम में आ चुका है। आपने इसको नोट भी करना है और लर्न भी करना है। Thank you.